दोस्तों Instagram पर जब हमें किसी की स्टोरी, रील्स या कोई अदर वीडियो पसंद आती है तो उसको हम डाउनलोड करना चाहते हैं और उसे अपनी फ़ोन की गैलरी में सेव करना चाहते हैं। तो फ़ोन की गैलरी में सेव करने के बाद हम उसका आसानी से यूज कर सकते हैं। व्हाट्सअप स्टेटस लगाना है या Instagram पर हमें अपनी ही रील्स वीडियो में उसको डालना है तो दोस्तों आसानी से उसको कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब हम Instagram की रील्स या कोई स्टोरी को डाउनलोड करना चाहते हैं दोस्तों अलग अलग तरीके हमें अपनाने पड़ते हैं। तो दोस्तों जिन जिन लोगों को Instagram पर स्टोरी, रील्स, वीडियो डाउनलोड करने में बहुत ज़्यादा परेशानी आती है तो दोस्तों आज की वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा जिससे आप Instagram की रील्स, स्टोरी या कोई भी वीडियो कुछ भी आप बस डाउनलोड कर सकते हैं सिर्फ एक ही तरीके से, मतलब एक ही जगह पर आपको सब कुछ मिल जाएगा। ये नहीं कि आपको स्टोरी डाउनलोड करने के लिए अलग तरीका अपनाना पड़ेगा, रील्स डाउनलोड करने के लिए अलग तरीका अपनाना पड़ेगा। दोस्तों बस आपको उस प्रोफाइल का मतलब जिस भी प्रोफाइल का आप स्टोरी और रील्स वीडियो डाउनलोड करना चाहते हैं उसका आपको लिंक चाहिए, लिंक कॉपी करना मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको बस एक ही जगह पर सब कुछ मिल जाएगा। स्टोरी, रील्स, वीडियो या कोई भी अदर वीडियो आप डाउनलोड करना चाहते हैं Instagram पर से तो आसानी से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों पूरा प्रोसेस मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पर लाइव करके दिखाऊंगा कि कैसे आप इन सब चीज़ों को कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को बिना स्किप के फुल वॉच करना है, पूरा प्रोसेस मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल करके दिखाऊंगा। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों मोबाइल की स्क्रीन आपको सामने नजर आ रही होगी। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने मोबाइल में Instagram एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। Instagram एप्लीकेशन ओपन करने के बाद दोस्तों आपको जिस भी प्रोफाइल का स्टोरी, वीडियो कुछ भी डाउनलोड करना है उसको यहाँ पर दोस्तों सर्च कर लेना है, या आपने उसको पहले ही मतलब ओपन किया हुआ है तो आप उसको ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एक अकाउंट ओपन कर लिया है। तो दोस्तों आपको ऐसे ही जिस भी अकाउंट का मतलब स्टोरी डाउनलोड करना है, रील्स डाउनलोड करना है, उस अकाउंट को यहाँ पर ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको थ्री डॉट नजर आएंगे दोस्तों ऊपर, उस थ्री डॉट पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कॉपी प्रोफाइल यूआरएल, यानी इस पर क्लिक करते ही जो अकाउंट आपने ओपन किया है मतलब जिसकी भी ये प्रोफाइल है उसका लिंक यहाँ पर कॉपी हो गया है आपके पास। और बैक जाने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है इंस्टा फिस्टा। तो दोस्तों यहाँ पर इंस्टा और ये फिस्टा यहाँ पर टाइप कर देना है। इसके बाद आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपके सामने ऊपर ही ऊपर जो वेबसाइट आएगी Instagram video downloader Instafista dot com, तो यहाँ पर आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों इसका इंटरफेस ऐसा शो होगा सामने जब आप इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दोस्तों जिस भी चीज़ को डाउनलोड करना है, जैसे आप कोई रील्स वीडियो कुछ भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दोस्तों रील्स सेलेक्ट करना है, फोटो डाउनलोड करना चाहते हैं तो फोटो पर सेलेक्ट करना है, डीपी डाउनलोड करना चाहते हैं उसकी तो डीपी पर सेलेक्ट करना है, स्टोरीज डाउनलोड करना चाहते हैं तो स्टोरी पर सेलेक्ट करना है। यहाँ तक कि आप उसकी हाईलाइट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं तो आप हाईलाइट्स पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ऑलरेडी वीडियो सेलेक्ट है, तो यहाँ पर हमको नीचे एक ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर Instagram Video Downloader के नीचे लिखा हुआ है पेस्ट वैलिड लिंक हेयर, यानी आपने जो लिंक कॉपी किया था वहाँ से उसको यहाँ पर पेस्ट कर देना है।
पेस्ट करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अक्षय कुमार का जो पेज था दोस्तों, Instagram अकाउंट था, वो यहाँ पर ओपन किया था, आपको मैंने दिखाया था Instagram पर। तो दोस्तों वो ही यहाँ पर ओपन हो गया है। तो यहाँ पर आपने दोस्तों वीडियो सेलेक्ट किया था, तो यहाँ पर आप Video Download कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों आपको जो भी चीज़ डाउनलोड करनी है ऊपर यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए और बस प्रोफाइल का लिंक यहाँ पर डाल दीजिए। ऑटोमेटिक ही दोस्तों जो भी स्टोरी उसने लगाई होगी वो स्टोरी यहाँ पर आ जाएगी, रील्स को इसमें उसने डाली होगी तो रील्स यहाँ पर आ जाएगी और फोटो वगैरह सब कुछ आप यहाँ पर एक ही प्लेटफॉर्म से यहाँ पर मतलब एक ही जगह से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको अलग-अलग जगह जाने की ज़रूरत नहीं है कि आपको स्टोरी करने के लिए अलग वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, अलग एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा या वीडियो या रील्स डाउनलोड करने के लिए अलग जगह जाना पड़ेगा। तो दोस्तों ये सबसे अच्छा तरीका है, बस आपको एक ही जगह पर सब कुछ डाउनलोड आसानी से कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की वीडियो में जो प्रोसेस मैंने आपको बताया दोस्तों अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।